और अब तो बुक्स वगैरह भी आपको मिलने लगी है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सर आपके बुक की। अगर मैं बात करूं तो बुक भी आ चुका है आपका। हर किसी को उसके roll number wise, schedule date wise बुलाया जा रहा है, जो कि नियर नेताजी सुभाष पैलेस, आप जहां भी रहते हो Netaji Subhash palace metro station है, वहां से उतरने के बाद आपको वॉकिंग डिस्टेंस पे है, जो कि बुक्स वगैरह मिल जाएगी। केशवपुरम में है, यहाँ पे किसी से भी पूछेंगे केशवपुरम तो मिल जाएगा आपको। बाकी वैसे पूछेंगे कि delhi univercity की बुक कहाँ मिल रहा है तो कोई भी नहीं बताएगा। केशवपुरम में किसी से पूछेंगे कि कॉलेज जहाँ बुक्स वगैरह मिलता है sol का डिपार्टमेंट बता देंगे वो। सर बुक मिल चुका है, अब पढ़ने की बारी आ गई। अगर मैं एग्जाम के प्लान की बात करूं तो मैं क्लासेस जो है ना आपकी, मैं रेगुलर लूँगा आपकी क्लासेस अब, ठीक है ना। अब तो ऐसा टाइम नहीं रहा क्योंकि मैं आपको बहुत ज़्यादा गैप दे दूं और फिर धीरे धीरे, नहीं, रेगुलर क्लासेस होंगी आपकी। और पढ़ने का क्या तरीका रहेगा वो भी देख लेते हैं। आपकी रेगुलर क्लास 11 to 1 PM, 11 to 1 PM का रहेगा, यानी दिन में 11 बजे से लेके दोपहर के 1 बजे तक की क्लासेस, 2 घंटे की क्लासेस लेने वाला हूं मैं। अब थोड़ा सा एग्जाम का पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं सर, क्या रहने वाला है हमारे एग्जाम के पॉइंट में। तो एग्जाम में देखा जाए तो कुछ एक चैप्टर हैं, जैसे फाइनल अकाउंट करना है आपने। फाइनल अकाउंट बीच में था थोड़ा सा कैसा छोड़ें करें, बट मैंने अब पूछ लिया है, फाइनली करना है। इसके बाद दूसरा प्रायोरिटी देंगे आप डेप्रीशिएशन, जिसको हम बोलते हैं प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट के नाम से भी जानते हैं, ये भी चैप्टर करना है आपको। तीसरा ऑप्शन देंगे हम सर ब्रांच का, ब्रांच अकाउंट। हालांकि हम फाइनल भी कर चुके हैं, डेप्रीशिएशन भी कर चुके हैं, ऑलमोस्ट ब्रांच भी खत्म हो चुका है। ब्रांच के बाद एक चैप्टर आएगा डिपार्टमेंटल, डिपार्टमेंटल तो सर डिपार्टमेंटल भी पूरा करना है हमें। डिपार्टमेंटल के बाद चैप्टर आएगा सर इन्वेंट्री, जिसे हम लीफो फीफो भी इसके अंदर हमने किया था, ये भी हमारा खत्म हो चुका है। इन्वेंट्री के बाद हमारा जो चैप्टर आएगा सर वो आएंगे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स।
सर जिसके अंदर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कौन कौन से होंगे? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होगा ए एस, सबसे पहले ए एस करने वाले हैं फोर, फिर करेंगे accounting standard nine, accounting standard उन्नीस, accounting standard twenty six, accounting standard twenty nine. ये सारे ए एस कवर करने हैं जिससे रिलेटेड हमारे एग्जाम में सवाल आएगा। एक आपका है event occurring balance sheet date, A S nine है रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन, ए एस नाइनटीन है लीज का, जो कि आपके लीज के नाम से चैप्टर है लेकिन वो ए एस का पार्ट है। छब्बीस है आपका गुडविल वाला के इंटेंजिबल एसेट्स के साथ क्या ट्रीटमेंट होगा, और उनतीस है आपका, आपका इंटेंजि-, आ, आपका इंटेंजिबल एसेट से ही रिलेटेड है, थोड़ा लगभग लगभग मिलता मुजुलता है ए एस फोर और event occurring after balance sheet, तो ये हम पढ़ेंगे। इसके साथ साथ हमारे सिलेबस में और क्या है सर? थ्योरी है। और क्या है सर? थ्योरी है। सर हमारा एग्जाम ना सेवेंटी फाइव मार्क्स का आने वाला है। एग्जाम कितने का आएगा? पिछहत्तर का, जिसमें से एक सवाल पंद्रह नंबर का इसका तय है सर, एक सवाल इसका पंद्रह नंबर का तय है सर। बाकी इनको, इनको और इनको मिला लीजिए तो पंद्रह नंबर, यानी ये, ये और ये, इन तीनों को मिला लीजिए तो पंद्रह नंबर का एक सवाल तय बन जाता है। थ्योरी में से एक पंद्रह नंबर का पक्का आएगा, तो पंद्रह, पंद्रह तीस, पंद्रह पैंतालीस और पंद्रह साठ, और एक फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन यहां से आपका बनेगा एग्जाम में। कुछ जर्नल एंट्री भी आ सकता है बेसिक ग्यारहवीं वाला के परचेस आपका सब्सिडरी बुक वगैरह बनाइए, तो उसकी वीडियो ना ग्यारहवीं के जो बच्चे कमजोर हैं या फिर ग्यारहवीं में नहीं पढ़ा या फिर साइंस साइड के थे, तो उनकी वीडियो मैंने ऑलरेडी डाल दिया है आपके फोल्डर में, उसको और अच्छे से मैं कस्टमाइज कर दूंगा, ठीक है ना। तो ये पूरा ओवरऑल सिलेबस है हमारा। हमें पढ़ना कैसे है सर, एग्जाम ओरिएंटेड देखा जाए तो सर फाइनल अकाउंटिंग अकाउंट जो है ये, ये पूरा हो चुका है हमारा ऑलमोस्ट, बस कुछ जीएसटी वाले क्वेश्चन करने हैं। करने को आप इसे दो दिन में खत्म करिए, दो दिन के अंदर खत्म करिए इसे। मैं एग्जाम के लिए स्ट्रेटेजी बना रहा हूं, दो दिन में खत्म करिए। इसको भी आप दो दिन में खत्म करिए सर, आप बड़े आराम से दो दिन में खत्म होगा ये, बड़े आराम से दो दिन में। ब्रांच अकाउंट के कुछ पार्ट रह रहे हैं वो मैं कराऊंगा, इसको भी दो दिन में खत्म करिए। आपके पास टाइम ना सिर्फ और सिर्फ मान के चलिए पंद्रह दिन बचे हैं, नेट टू नेट पंद्रह दिन, बीस तारीख तक मैं मान के चल रहा हूं, नेट टू नेट पंद्रह दिन, आज चार तारीख हो ही गई है, ठीक है ना। इसको दो दिन में खत्म करिए सर। कैसे होगा दो दिन में? मैंने एडजस्टमेंट वाइज कराया है, आप वन एक्स पे देखिए, वन पॉइंट फाइव एक्स पे, या जैसे मर्जी देखिए, वीडियो देख के। और एक बात याद रखिएगा, लिखना जरूर है आपको, लिखना जरूर है, ठीक है ना। इसके बाद इन्वेंट्री, इन्वेंट्री आप वन डे में खत्म करना है आपने।
तो मैं ये आपका प्लान जो लेके आया हूँ ना, ये सिर्फ और सिर्फ 10 से 12 दिन के लिए मैं बता रहा हूँ, जिसमें आपका पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्होंने अब ज्वाइन किया, आज ज्वाइन भी कर रहे हैं, कल भी करेंगे, तो वो सब इसके अकॉर्डिंग चल सकते हैं। सर दो दिन, दो दिन चार दिन, दो छह दिन और एक सात दिन हो गए, ठीक है। बाकी जो ये आपका एक चैप्टर रह गया NPO, non profit organisation, maximum chances है कि फाइनल अकाउंट और इसमें चॉइस बन जाए। इसको हम लास्ट में कवर करेंगे सर, लास्ट लास्ट। तो ये मैं रिवीजन करने के लिए नहीं बोलूंगा, जैसे जैसे मैं कराता रहूं उसी के साथ साथ करते रहिएगा। अब रह गया सर हमारा क्या, AS departmental. Departmental sir one day का चैप्टर है, वन डे का। ऑल्दो जब हम करेंगे प्रैक्टिस, क्योंकि अभी मैंने स्टार्ट नहीं कराया डिपार्टमेंटल, तो मैं तो तीन से चार दिन में खत्म करूंगा, दो दो घंटे करके। लेकिन जब आप रिवीजन मोड पे आएंगे या जो बच्चे बाद में देखेंगे उसे एक दिन का टारगेट, अब वो पूरा कॉन्सेप्ट हो जाता है ना, तो एक दिन में खत्म हो सकता है। डिपार्टमेंटल के बाद एएस सर ये टू डेज लीजिए आप, तो आप टाइम देखेंगे कितने दिन हो गए सर, दो दिन, दो चार दिन, दो छह दिन, एक सात, दो नौ और एक दस, और ये आपका तीन से चार दिन आराम से खाएगा। तो टोटल मैं मान के चलता हूं कि 12 डेज का ये study plan है, आपको इस तरीके से पढ़ना है। मेरी क्लासेस लाइव रहेंगी और लाइव कितने बजे होगी, 11 बजे से लेके एक बजे तक की क्लास होगी। वो सारी एप्लीकेशन के अंदर रिकॉर्डेड मोड में आपको मिल जाएगा। दूसरी बात, अब आपका टेस्ट शेड्यूल भी होने वाला है, आपका टेस्ट भी मैं रखने वाला हूं। सर टेस्ट कैसे होगा और किस तरीके से देना है, हमें तो कुछ आइडिया ही नहीं ऑनलाइन कैसे टेस्ट देते हैं। टेस्ट का मैं बता दूं आपको, टेस्ट का हम ऐसा करने वाले हैं कि आपका टेस्ट जो होगा ना, वो शेड्यूल मैं बता देता हूं आपको। टेस्ट आपका रहेगा, ये रहेगा आपका थ्री पी एम, थ्री पी एम, तीन बजे टेस्ट रखने वाला हूं। अभी नहीं, ये टेस्ट वाला जो सिलसिला है, टेस्ट वाला जो शेड्यूल है, ये मैं स्टार्ट करूंगा कब, ये मैं मंडे स्टार्ट करूंगा, ठीक है ना, मंडे। कल आपकी ग्यारह बजे तो क्लास है ही है, टेस्ट वाला सिलसिला मैं मंडे स्टार्ट करूंगा तीन बजे, पहला टेस्ट। और इनफैक्ट संडे भी है टेस्ट सर, टेस्ट आपका संडे भी है सर आपका टेस्ट, टेस्ट संडे है, याद रखिए, ध्यान रखिए, संडे टेन और दस बजे टेन ए एम आपका किसका सर, डेप्रीशिएशन यानी पीपीई का टेस्ट है। ध्यान से सुनते जाइए, लिखते जाइए। यानी एक तो मैंने आपको पूरे एग्जाम का स्ट्रेटेजी बता दिया कैसे तैयारी करना है। संडे को टेस्ट है, मंडे से संडे को मैं अनाउंस कर दूंगा कितने बजे टेस्ट होगा। टेस्ट करने का तरीका क्या है, आप अपने सामने टेस्ट देखेंगे और उसको लिखना चालू करेंगे, सामने आपको टेस्ट विजुअल है, स्क्रीनशॉट तो ले नहीं सकते आप। आपको जो टाइम दिया जाएगा उस टाइम के ड्यूरेशन में टेस्ट हट जाएगा आपके स्क्रीन से।
उसके बाद आपको वो सारे टेस्ट हमें WhatsApp करना है और उसी दिन सेम डे वो सारे टेस्ट चेक होके आपको मिल जाएँगे। कितने कितने मार्क्स आते हैं वो सारी चीजें मिल जाएगा। तो एक सवाल मैं दूँगा टेस्ट के अंदर रेगुलर बेसिस पे। तो होपफुली आप सभी बच्चों को क्लियर हुआ होगा। तो जितने बच्चे भी लाइव हैं उन सभी का इस तरीके से शेड्यूल रहेगा टेस्ट वगैरह का, और इस तरीके से। कुछ बच्चे मेरे से यूट्यूब पे भी कनेक्टेड रहते हैं, तो यूट्यूब पे तो क्लासेस धीरे धीरे डल जाएगी, डोंट वरी अबाउट, सभी क्लासेस डाल देंगे। अभी कोर्सेज का जैसे भी है, जो बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं वो उसके अकॉर्डिंग ज्वाइन करते रहें। नए बच्चे एनरोल होना चाहते हैं वो एनरोल हो जाइए। मैं ये वीडियो study plan यूट्यूब पे भी डाल दूँगा और नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल डाल दूँगा। तो होपफुली आपको ये बातें सारी क्लियर हो गया होगा। तो मैंने आज सिर्फ इतना बताया आपको, आगे की कंडक्ट आपकी क्लासेस का कल मैंने बता दिया। कल डाउट सेशन है सर आपका, एक से लेके आपका बीस तक क्वेश्चन ब्रांच के डाउट लूँगा। जो बच्चे नए हैं वो तो सर फाइनल अकाउंट से स्टार्ट करके धीरे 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 फटाफट बढ़ जाइए। जो बच्चे पुराने थे वो डाउट इस तरीके से लेंगे। मैं क्वेश्चन काउंटिंग करूँगा यहाँ पे बाकायदा सामने दिखा के, किसी का डाउट है, एक बच्चे ने बोला सर मुझे इसमें समझ में नहीं आ रहा, फटाफट हैंड रेज करेंगे और उसी टाइम उसको सॉर्ट आउट कर लेंगे हम। तो होपफुली आपको क्लियर है सारी बातें जो मैं बता रहा हूँ, सभी बच्चों को क्लियर। समीर ने बोला सर क्लियर, पूजा ने भी बोला क्लियर। आप बताइए क्लियर है या नहीं है?